अस्सलाम वालेकुम and welcome back to another video. आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Puritans AGE को। Puritans AGE एक्सटेंड करती है 1600 से 1660 तक। इस एज को एज ऑफ मिल्टन भी कहते हैं और इसे एज ऑफ मिल्टन इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके अंदर जॉन मिल्टन एक प्रोमिनेंट फिगर थे। इस पीरियड को फर्दर डिवाइड किया गया दो और पीरियड्स के अंदर, Jacobean periods and Caroline period. ये नेम इनके रूलर्स की वजह से इन्हें दिए गए हैं, Jacobean for King James and Caroline for King Charles. Jacobean period और कैरोलिन पीरियड को रेस्टोरेशन एज भी कहा जाता है और एज ऑफ ड्राइडन भी कहा जाता है। इसकी मेन वजह यह है कि इसके अंदर मोनार्की रिस्टोर हुई थी और इसके साथ साथ जॉन ड्राइडन एक इम्पॉर्टेंट लिटरेरी फिगर थे इस एज के अंदर। अब क्या हुआ कि जब रेनेसांस पीरियड का डिक्लाइन हुआ और सेवनटीन सेंचुरी स्टार्ट हुई तो इसके अंदर लोगों ने एलिजाबेथन एज के राइटर्स को इमिटेट करना शुरू कर दिया या तो कोई न्यू वेज पाथ्स निकालने शुरू कर दिए। इस एज को PURITANISM या PURITANS AGE इसलिए कहते हैं क्योंकि इस एज के अंदर PURITANS ने एक मूवमेंट स्टार्ट की थी। PURITANS बेसिकली इंग्लिश प्रोटेस्टेंट थे जो जो कि सिक्सटीन सेंचुरी और सेवनटीन सेंचुरी के थे, जो कि चाहते थे कि चर्च ऑफ इंग्लैंड को अब प्यूरिफाई किया जाए, रोमन कैथोलिक्स को हटा दिया जाए, उनकी प्रैक्टिसेस को ख़त्म कर दिया जाए चर्चेस से। इस एज का एक इंपॉर्टेंट लिटरेरी फिगर ये है कि इसके अंदर एक न्यू ट्रेंड स्टार्ट हुआ था बायोग्राफी लिखने का। लोगों ने बायोग्राफी लिखना स्टार्ट कर दी थी इंपॉर्टेंट फेमस पर्सनैलिटीज़ के बारे में, राइटर्स के बारे में, ऑथर्स के बारे में। अब इसके इस एज के दो फेमस बायोग्राफर थे, फुलर एंड आर्बे, जो कि PURITANS AGE के अंदर जो फेमस लोग थे या जो एजेस गुजर चुकी थी उनके बारे में, उनकी फेमस लोगों के बारे में लिखा करते थे, जैसे किंग हो गए, क्वींस हो गई या फिर राइटर्स हो गए। अब जैसे बायोग्राफी ट्रेंड में थी तो उसका एक आउटकम ये हुआ कि लोगों ने ऑटोबायोग्राफी लिखना शुरू कर दी, अपने बारे में लिखना स्टार्ट कर दिया, जिनमें अपने बारे में डायरीज, जर्नल्स वगैरह लिखा करते थे। PURITANISM बेसिकली एक ऐसी मूवमेंट थी जो कि उस वक्त की स्टेट के ऑपोजिट थी, उसके ख़िलाफ़ थी। चूँकि एंग्लो नॉर्मन पीरियड के अंदर ऐसा हुआ था कि चर्च और स्टेट को आपस में मिला दिया था, यानी कि जो शख्स स्टेट को चलाएगा, स्टेट का ऑनर होगा, वही चर्च की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी, चर्च के फ़ैसले लेगा। तो PURITANS ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहते थे और PURITANS के अंदर जॉन मिल्टन का भी काउंट होता है। वो चाहते थे कि स्टेट को चर्च से, रिलीजन से अलग कर दिया जाए। PURITANS रिलीजियस पीपल थे और ये मूवमेंट PURITANISM रिलीजियस मूवमेंट थी। PURITANS बाइबल को बहुत ज़्यादा पढ़ते थे और बाइबल का सैड पार्ट पढ़ते थे, स्पेशली एग्जीक्यूशन ऑफ क्रिस्ट, और इस पर वो खफा रहते थे और इसी वजह से वो शोक की हालत में रहते थे और काले कपड़े पहना करते थे। अब इस एज के लिटरेचर की बात की जाए तो जैसा कि उस वक्त का माहौल था वो सब कुछ उनकी लिटरेचर के अंदर से रिफ्लेक्ट होता है कि थ्रू आउट द लिटरेचर देखा जाएगा कि पॉलिटिक्स और रिलीजन के अंदर एक कन्फ्लिक्ट चल रहा है। इस एज के अंदर कोई फिक्स लिटरेरी स्टैंडर्ड्स नहीं थे और ज़्यादातर पोइट्स जो कि पहले गुजर चुके थे उन्हें इमिटेट किया जा रहा था, उनके वर्क को इमिटेट किया जा रहा था। इमेजिनेटिव कंपोजिशन हो रही थी एलिजाबेथन राइटर्स की। इस एज के अंदर न्यू ट्रेंड्स सामने आए थे, जैसे बायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी लिखना। लोग अपने बारे में लिखना पसंद करते थे, जैसे कि पिप्स डायरी, फॉक्स जर्नल। अब ऐसा हो गया था कि बजाय इसके कि कोई इमेजिनेटिव कैरेक्टर्स हों जिससे लोग रिलेट करते, लोग अपने बारे में लिखना शुरू कर दिया था लोगों ने। तो इसका ये आउटकम हुआ था कि रियल मैन और वुमेन के बारे में, उनकी फीलिंग्स के बारे में लिखा जाने लगा। अब ये 1600 से 1660 तक जितना अरसा था ये सारा PURITANS AGE इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर PURITANS डोमिनेंट थे और इस एज के बेस्ट रिप्रेजेंटेटिव जॉन मिल्टन थे। जैसा कि इस एज के अंदर कोई स्टैंडर्ड नहीं था लिटरेरी, जिसकी वजह से different school of poetry start हो गए थे, जैसे कि poetry school of Spenser, poetry of metaphysical school, poetry of cavalier poets. अब ये जो मुख्तलिफ स्कूल्स थे इनका अपना लिटरेरी स्टाइल था, जिस पर एक अलग से वीडियो बनेगी PURITANS पोइट्री पे, तो उसके अंदर डीपली डिस्कस किया जाएगा। उम्मीद है आपको PURITANS AGE की समझ आ गई होगी। अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much.